नमस्कार दोस्तों, जब हम IUPAC नाम लिखते हैं तो सबसे पहले हम कार्बन की संख्या को गिनते हैं। जब कार्बन की संख्या एक होती है तो हम मैथ शब्द का उपयोग करते हैं, दो होने पर एथ, तीन होने पर prop. Meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct, non, dec, इन शब्दों का उपयोग किया जाता है। इन्हें मूल शब्द या रूट वर्ड कहा जाता है। दोस्तों, कार्बन की संख्या एक से दस तक के लिए इन मूल शब्दों के बारे में आपको पहले से पता है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब कार्बन की संख्या दस से अधिक होती है तो कौन से मूल शब्दों का उपयोग किया जाता है। तो सबसे पहले आपको इन शब्दों को याद रखना है। सी टेन को डेक, सी ट्वेंटी को आइकोस या इकोस, इन दोनों में से किसी एक शब्द का उपयोग कर सकते हैं। सी थर्टी को ट्रिएकॉन्ट, सी फोर्टी को tetracont, C fifty pentacont, C sixty hexacont, C seventy heptacont, C eighty octacont, C ninety nonacont और सी हंड्रेड को हेक्ट कहा जाता है। और दोस्तों, जब इन संख्याओं के साथ एक से नौ तक का कोई नंबर होता है तो इन शब्दों का उपयोग इन शब्दों से पहले किया जाता है। एक के लिए हैन या अन का उपयोग करते हैं, इन दोनों में से किसी एक शब्द का उपयोग कर सकते हैं। दो के लिए डू, तीन के लिए ट्राई, चार के लिए टेट्रा, पाँच के लिए पेंटा, छः के लिए हैक्सा, सात के लिए हेप्टा, आठ के लिए ऑक्टा और नौ के लिए नोना। जैसे सी इलेवन, यहाँ पर ग्यारह, दस और एक का योग है। जब कार्बन की संख्या दस होती है तो हम डेक लिखते हैं। कार्बन की संख्या यहाँ पर ग्यारह है, टेन प्लस वन है और इस वन के लिए हम हैन या आन लिखते हैं और इन शब्दों को इन शब्दों से पहले लिखते हैं। तो सी ग्यारह मतलब टेन प्लस वन, तो सी टेन के लिए हम डेक यूज करते हैं और एक के लिए हम हैन या अन लिखते हैं। तो सी ग्यारह के लिए बनने वाला शब्द क्या होगा? हैन डेक या अनडेक।
सी बारह, टेन प्लस टू। कार्बन की संख्या दस के लिए हम डेक शब्द का यूज करते हैं और यहाँ पर दो नंबर है और दो नंबर के लिए हम डू लिखते हैं और इन शब्दों का उपयोग इन शब्दों से पहले किया जाता है, तो इस डू को हम इसके आगे लिखते हैं। तो सी बारह के लिए शब्द बनेगा डूडेक। इसी प्रकार सी तेरह के लिए तीन के लिए ट्राई शब्द का उपयोग करते हैं और यहाँ पर टेन है तो टेन के लिए हम डेक का उपयोग करते हैं। तो सी तेरह के लिए शब्द होगा tridec. C fourteen tetradec, C fifteen pentadec, C sixteen hexadec, C seventeen heptadec, C eighteen octadec, C nineteen nonadec. दोस्तों सी ट्वेंटी के लिए आइकोस या इकोस शब्द का उपयोग करते हैं। सामान्यतः आइकोस शब्द का अधिक उपयोग करते हैं। तो सी ट्वेंटी वन, यहाँ पर ट्वेंटी प्लस वन है। सी ट्वेंटी को हम हम बोलते हैं आइकोस और वन के लिए हैन या अन शब्द का उपयोग करते हैं और इन शब्दों को इन शब्दों से पहले लिखते हैं। तो यहाँ पर हम इस शब्द के आगे हैन लिखते हैं या अन लिखते हैं। तो सी ट्वेंटी वन को हम बोल सकते हैं हैनिकोस या यूनिकोस। C twenty two, twenty plus two और सी ट्वेंटी के लिए शब्द है आइकोस और यहाँ पर दो है और दो के लिए हम डू का उपयोग करते हैं। दोस्तों इसे डू आइकोस ना बोलकर डू कोस बोला जाता है। सी ट्वेंटी थ्री तो ट्वेंटी के लिए आइकोस और तीन के लिए हम ट्राई शब्द का उपयोग करते हैं। यहाँ पर दो आई को एक साथ नहीं लिखा जाता, इनमें से किसी एक आई को लिखा जाता है, तो इसका नाम होगा ट्राइकोस। सी ट्वेंटी फोर के लिए होगा, फोर को हम टेट्रा कहते हैं तो टेट्राकोस, पाँच को पेंटा कहा जाता है, तो सी ट्वेंटी फाइव के लिए शब्द बनेगा पेंटाकोस।
सी ट्वेंटी सिक्स, सिक्स के लिए हेक्सा होता है तो इसका नाम होगा हेक्साकोस। सी ट्वेंटी सेवन, सेवन के लिए हेप्टा तो इसका नाम होगा हेप्टाकोस। इसी प्रकार C twenty eight octacos, C twenty nine nonacos, C thirty one मतलब thirty plus one. C thirty के लिए हम ट्रियकॉन्ट शब्द का उपयोग करते हैं और वन के लिए हेन या अन का उपयोग करते हैं, हैन ट्रियकॉन्ट या अन ट्रियकॉन्ट। सी थर्टी टू, टू के लिए हम डू शब्द का उपयोग करते हैं तो डू ट्रियकॉन्ट। तीन के लिए ट्राई शब्द का उपयोग करते हैं तो ट्राई ट्रियकॉन्ट। चार के लिए टेट्रा, टेट्रा ट्रियकॉन्ट। इसी प्रकार पेंटा ट्रियकॉन्ट। तो दोस्तों, इन शब्दों का उपयोग करके आप कार्बन की संख्या 11 से कार्बन की संख्या 100 तक के लिए शब्द बना सकते हो। कार्बन की संख्या 88 मतलब 80 प्लस 8, और कार्बन की संख्या 80 होती है तो उसे ऑक्टा कॉन्ट कहते हैं, और इस आठ को यहाँ पर ऑक्टा कहा जाता है और इन शब्दों का उपयोग इन शब्दों से पहले किया जाता है, तो इसका नाम होगा ऑक्टा ऑक्टाकॉन्ट। सी नाइन्टी एट मतलब ninety plus eight. C ninety इसके लिए शब्द है नोनाकॉन्ट और एट के लिए शब्द है ऑक्टा, तो ऑक्टा नोनाकॉन्ट। सी नाइन्टी नाइन मतलब नाइन्टी प्लस नाइन, कार्बन की संख्या नाइन्टी के लिए नोनाकॉन्ट और नौ नंबर के लिए नोना, तो कार्बन की संख्या 99 होती है तो इसके लिए नोना नोनाकॉन्ट शब्द का उपयोग करते हैं। दोस्तों, एल्केन का अनुलग्न एन होता है और इसका सामान्य सूत्र C N H two N plus two होता है। यदि यहाँ पर कार्बन की संख्या इकतीस हो तो इकतीस का दो गुना उसमें दो अधिक, हाइड्रोजन की संख्या हमें प्राप्त होगी 64। इसका हम आईयूपीएसी नाम लिखते हैं। कार्बन की संख्या 31 है, मतलब 30 प्लस वन, और सी थर्टी को हम बोलते हैं ट्रिएकॉन, और वन नंबर के लिए हम हेन शब्द का उपयोग करते हैं, तो इसमें हम एन जोड़ देते हैं। तो इस यौगिक का आईयूपीएसी नाम होगा हेन ट्रिएकॉन्टेन। कार्बन की संख्या बारह है तो हाइड्रोजन की संख्या होगी ट्वेंटी सिक्स। सी बारह का मतलब है टेन प्लस टू, और सी टेन को हम बोलते हैं डेक, और नंबर दो के लिए हम इस्तेमाल करते हैं डू, और यह एल्केन है और एल्केन के नाम के अंत में एन आता है तो एन जोड़ देते हैं। तो इस यौगिक का आईयूपीएसी नाम होगा डूडेकेन। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। किसी छात्र की प्रॉब्लम थी तो उसके लिए मैंने यह वीडियो बनाया है।